जब इस 3 मीटर लंबी और 3 मीटर चौड़ी रूम में हम बेड और अलमारी को डालते है तो स्टडी टेबल की जगह नहीं होती है तो बेटी गुस्से में आकर बेड पर कूदने लगती है तो उसकी मा रूम को पूरी तरह से खाली कर देती अब वुड की स्ट्रक्चर बनाती है दीवार को तोड़ के मोबाइल चार्जिंग के लिए सौकेट को लगाते है अब बेड पर गाड़ीदार गद्दा को डालेंगे जिसमें बेटी आराम से सो सकती है उपर एक अंडर ग्राउंड ऐसी को लगाएंगी दीवार के पास एक आलमारी को बनाते है जिसमें सारे क पड़ो और पुराने गद्दों को रखेंगे खिड़की के पास डेस्क बनाकर कम्प्यूटर को रखेंगे जिसमें लड़की अपनी पढ़ाई करेगी अब एक बुकसेल बनाकर अच्छी अच्छी किताबों को रखेंगे इधर एक ब्लैक बोर्ड बनाएंगे जिसमें की लड़कों की काटने का प्लैन बनाया करेगी